13 फरवरी तक यह सत्र चलेगा दिली से बढ़ी औरहम खबर आपको उता दें बजट सत्र का आगाज आज से होने वाला है थोड़ी ही दिर के बाद संगसत का बजट सत्र शुरू हो जाएगा 31 जनवरी से याणि आज से 13 फरवरी तक यह सत्र चलेगा सरकार के तहट संसत का अंतिम सत्र ये होगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी संसत भवन पोज गए हैं आज देश में जाग रूखता है पियम मोदी ने बज़र सत्र के शुभारंबु से पहले ये बात ये कहीं देश के सामने जिनके चर्चा में रुची नहीं देश उनसे नाराज है सदन के वक्त का सद उपयोग करें सब को साथ लेकर चलने का एजन्रा है और सभी पाठियां इसका साथ दें सदन को सुचारू रूप से चलाने की अपील की क्याैं तर्थान्मंत्री मोदी ने के सबी आप को दिखा रहे है राश्ट्र पती रामनात कोविन लोगसभैस पीका सुमित्र पहजुन प्रधान मंत्री नरी इद्रि मोदी रस मेरे आपका ब्राश ऑर श्भास्र होगा दोनों सदनों को संबोधित करेंगे राश्ट्रपती रामनात कोविन जिसके बाद सत्र का अगाज हो जाएगा सुभारम्ब हो जाएगा तस्वीरे आपको दिखा रहे हम राश्ट्रपती का भी भाशन होगा थोड़ी दिर के बाद प्ल Wash जा जॉ झाएगा रहे हम फुष्ल vapor भी कोवित का भी डोड़ी दे लाएगा तस्वीर कोभी का दो हुआ हो जात्र कीमिक्ति थ extrहत दो परिसेंप पैड़ा थका कि आपको दिखा रहे हैं राश्ट्रप्ति राम्नात को को दिखा रहे हैं राश्ट्रप्ति राम्नात कोविन का अभिभाशन होगा और राश्ट्रप्ति के अभिभाशन के बाद दोनों सद्नों को संबोधित करने के बाद ही चलेगा सदर माननी सदसगन संसत के संयोग सत्र को संबोधित करते हुए मुझे अपार प्रसन्यता हो रही है 2019 का वर्ष हमारे लोग तंतर के इतियास का एक महत्पोर पड़ा हो है इस वर्ष हम भारत के लोग राश्ट्रप्ता महत्मा गांधी की एक सो पचासवी जैनती मना रहे हैं इसी वर्ष 13 अप्रेल को जलियाँ वाला बाग में हुए दुखत नरसंगार के सो वर्ष भी पूरे हो रहे हैं मैं पूरे राश्ट की ओर से उन सहीदों को सध्यांजली अर्पित करता हूँ जिनों ने हमारे उज्वल भविस्ट के लिए अपने प्राण नुच्छावर कर दिये इस वर्ष हमारा देश संबिधान दिवस की सत्तरवी बर्ष गाट भी मनाएगा इसी एतियासिक सेंटरल हाल में हमारे महान संबिधान नर्माताओं ने भारत के संबिधान की रचना की थी सेवा भाव और सदभाव के साथ जीवन जीने की सीख देने वाले गुरू नानक देवजी की पांसो पचासवी जैन्ती भी हम इसी वर्ष मना रहे हैं मुझे इस बात की खुशी है कि हमारा देश गांदी जी के सपनों के अनरूप नैतिक्ता पर आधारित समावेशी समाज का निर्मान कर रहा है हमारा देश बावा साहब डक्टर भीमरावामवेटकरद्वारा संबिधान में दिये गए सामाजिक और आर्थिक नियाय के आधरसों के साथ आगे बढ़ रहा है मेरी सरकार के प्रियासों में शोषण की राजनीती के विरुद्ध जन चेतना की मसाल जलाने वाले डक्टर राम मनोहर लोहिया के समानता पर आधारित समाज के प्रती आस्था इसपस्ट दिखाई देती है मननी सदस्गर बर्स 2014 के आम चुनाओं से पहले देश एक अनस्चितता के दोर से गुजर रहा था चुनाओं के बाद मेरी सरकार ने कारभार समालने के साथ ही एक नया भारत बनाने का संकल्प लिया एक ऐसा नया भारत जहां बिवस्थाओं में अधूरापन और अकरमनता ना हो जहां व्रस्टाचार ना हो जहां अस्वक्षता के लिए कोई इस्थान ना हो पहले दिन से ही मेरी पारदर्सी सरकार का धे था कि सभी देश वासियों का जीवन सुधरे कुशासन से पैदा होई उनकी मुसीवतें दूर हूँ और समाज की आखरी पंक्ती में खड़े व्यक्ती तक जनसुगधाएं पहुचे वो गरीब मां जो लकडी के धुए में खाना बनाती थी वो बेवस बहन जो पैसे की चिंता में गंभीर बीमारी के बावजूत अपना इलाज टालती थी वो बेटी जो सौच जाने के लिए सूरज घलने का इंतजार करती थी वो बच्चा जो बिजली के अभाव में पढ़ाई के लिए सूरज की रोसनी का इंतजार करता था वो किसान जो ओले से फसल बरबाद होते देखकर करज चुकाने की चिंता में घिर जाता था वो युवा जो करज ना मिल पाने के कारण अपना रोजगार सुरू नहीं कर पाता था ऐसे ही असंख असहाय चेहरों ने मेरी सरकार के लक्ष तेक की और इसी सोच ने मेरी सरकार की योजनाओं को आधार दिया यही दिन दियाल उपाध्याय के अंतियोदे का आधर्स रहा है और उनका यह आधर्स ही मेरी सरकार के कामकाच की सार्थक्ता की कसौर्टी बना है पिछले सारे चार बरसों में मेरी सरकार ने लोगों में एक नई आशा और विश्वास का संचार किया है देश की साख बढ़ाई है और सामाजिक तता आर्थिक बदलाव के लिए प्रभावी प्रयास किये है पड़नाम सुरूप मेरी सरकार ने देश बासियों का अपार इसने और विश्वास जीता है हर एक भारत बासी का जीवन बेतर हो यही मेरी सरकार का मन मुक्धे है माननी सदस्गं समग्र और आधनिक विकास के लिए अनिवार है कि हमारे देश का एक भी भाई बहन या एक भी परिवार बुनियादी जरूरतों से बंचित ना रहे आम नागरिक का दर्द समझने वाली मेरी सरकार ने मूल भूत सुविधाओं को प्रात्मिक्ता दी लोगों के स्वास्त की चिंतागी और सरकारी योजनाओं को नया सुरूप देकर अबूत पूर गती से काम किया प्रभू बस्वन्ना ने सबके प्रती संबेदन सीलता के इसी भाव को व्यक्त करते हुए कहा था दैवे धर्मद मूल वईया अर्थात करना ही सभी आस्थाओं का आधार है सभी प्राणियों के लिए प्रतेक व्यक्ती के हिर्दय में प्रेम और करोना का भाव होना ही चाहिए सवचाले की सुविधा का ना होना करोरों देशवासियों विशेश कर हमारी बहु बेटियों को गरिमाहीन और अस्वस्त जीवन जीने के लिए मजबूर करता था स्वक्ष भारत वियान के तहेत 9 करोर से ज़्यादा सवचालेयों का निर्माण हुआ है इस जन आंदोलन के कारण आज ग्रामीर स्वक्षता का दायरा बढ़कर 98 प्रिशत हो गया है जो की बर्स 2014 में 40 प्रिशत से भी कम था एक आकलन के अनुसार इन सवचालेयों के बनने से गरीबों की अनेक बीमारियों से सुरक्षा हो पा रही है और तीन लाग से ज़्यादा गरीब देश-बासियों के जीवन की रक्षा संबव होई है मात्मा गांदी की 150 वी जैन्ती के इस वर्स में हमें याद रखना है कि हमने पूर्ज बापू की स्मिती में इस वर्स 2 अक्टूबर तक देश को संपूर स्वक्ष बनाने का संकल्प लिया है माननी सदसगर हमारी बहुत सी माताएं बहने और बेटियां चूले के दुएं के कारण बीमार रहती थी पूरे परिवार का स्वास्त प्रभावित होता था और उनका अधिकांस परिस्रम और समय इधन जुटाने में लग जाता था ऐसी बहनों बेटियों के लिए मेरी सरकार ने उजवला एउजना के तहट अब तक 6 करोड से ज्यादा गैस कनेक्शन दे दसकों के प्रियास के बाद भी बरस 2014 तक हमारे देश में केवल 12 करोड गैस कनेक्शन थे बीते केवल 4.5 वर्सों में मेरी सरकार ने कुल 13 करोड परिवारों को गैस कनेक्शन से चोड़ा है हमें इस बात से भली भाती परचित है कि बीमारी के इलाज का खर्च किसी गरीब परिवार को और भी गरीब बनाता है इस पीड़ा को समचने वाली मेरी सरकार ने पिछले वर्स आयुस्मान भारत योजना सुगू की विश्व की सबसे बड़ी स्वास्त योजना प्रधान मंत्री जन आरोग या विहान के तहत देश के 50 करूर गरीबों के लिए गंभीर बीमारी की स्थिती में हर परिवार पर प्रतिवर्स पांच लाख रुपए तक के इलाज खर्च की बेवसा की गए सिर्फ चार महिने में ही इस योजना के तहट दस लाख से ज़्यादा गरीब अस्पताल में अपना इलाज करवा चुके हैं मेरी सरकार का यह भी प्रियास रहा है कि गरीब और मध्यंबर के परिवारों पर इलाज के खर्च का बूच कम से कम परें प्रधान मंत्री भारतिये जन और शदी परियोजना के तहट देश बल में अब तक 600 से ज़्यादा जिलों में 4,900 जन और शदी केंद्र खोले जा चुके हैं इन केंद्रों में 700 से ज़्यादा दवाईयां बहुत कम कीमत और उपलब्द कराई जा रही हैं इसी तरह दिल की बीमारी में इस्तेमाल होने वाले स्टेंट की कीमत कम किये जाने से गरीब और मध्यंबर की लोगों को आउस्तन लगभग 4,600 करोड रुपए सालाना की बचत हो रही है गुटने के ट्रांस्प्लांट की कीमत कम किये जाने से लोगों को सालाना लगबग 1500 करोर रुपे की बचत हो रही है मेरी सरकार ने किटिनी की बिमारी से परेशान भाईयों और बहनों के लिए डायलेसिस की निस्सुल कुष्देवा उपलब्द कराई है इससे डायलेसिस के हर सेशन में लोगों को 2000 रुपे से अधिक की बचत हो रही है इसके साथ ही सिर्फ एक रुपया महिना के प्रेमियम पर प्रधान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना और 90 पैसे प्रतितिन के प्रीमियम पर प्रदान मंत्री जीवन ज्योती भीमा योजना के रूप में लगभग 21 करोड गरीब भाई बेहनों को भीमा सुरक्षा कवच प्रदान किया गया है किसी अनहुनी के समय प्रतेख योजना के तहर दो लाख रुपए की साहता का प्रावधान किया गया है अब तक कि उसी योजना के माध्यम से 3100 करोड रुपए से अधिक की राशी पुपलद कराकर मेरी सरकार ने देशवाशियों का उनके संकट के समय में साथ दिया है मेरी सरकार गरीब महिलाओं और बच्चों में कूपोशन की चुनोती को समात करने के लिए भी पूरी शक्ती से काम कर रही है कूपोशन के लिए जिम्मेदार परिस्तितियों को दूर करने के लिए तथा कूपोशन से पीड़ित लोगों के लिए मेरी सरकार ने रास्ट्रिय पोशन मिशन सुरू किया है देश के दूर दराज और आजिवासी इलाकों में रहने वाले बच्चों और गर्वती महिलाओं तक भी ठीका करन की सुबदा पहुँचे इसके लिए सरकार ने मिशन इंद्र धनोस योजना की सुरूगात की जिसके फल सुरूप अब देश बहुत तेजी के साथ पूर ठीका करन के लक्ष के करीब पहुँच गया है चाहे सहर हो या गाँ मेरी सरकार स्वास्त से जुड़े इंफ्रस्ट्रक्शर को मजबूत करने का काम तेजी से कर रही है सरकार द्वारा नए मेटकल कालिज खोले जा रहे है जिला अस्पतालों को अपग्रेट किया जा रहा है और देश की हर बड़ी पंचायत में वेलनेस सेंटर खोले जा रहे है तमिलनाडू के मदुरई से लेकर जम्मो कस्मीर के पुलवामा तक और गुजरात के राजकोर से लेकर असम के काम रूप तक नए एम्स बनाए जा रहे है इसके अलावा सरकार नए आयरवेद विज्ञान संस्तान भी खोल रही है और साथ ही सारीरिक और मानसिक स्वास्त के लिए योग को भी बढ़ावा दे रही है गाउं में चिकित्सकों की कमी को दूर करने के लिए बीते चार बरसों में मेटकल की पढ़ाई में 31,000 नई सीटें जोड़ी गई है माननी सदस्गन जब मेरी सरकार ने ये लक्षित्य किया कि बरस 2022 में जब देश स्वतंदरता की 75 वी बरस गांट मना रहा होगा तब कोई भी परिवार बेखर न रहे तो कुछ लोग सोशते थे कि ये कैसे संबव हो सकता है लेकिन सरकार ने पुरानी योजनाओं के घरों का निर्मान पूरा करने के साथ ही प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट सहर और गाउं में घर बनाने के काम को अभूत पुरुवगती दी है पिछले सारे चार बरसों में सरकार की ग्रामियन आवास योजनाओं के तहट एक करोड़ तीस लाग से ज़्यादा घरों का निर्मान की आजास हुआ जबकि बरस दो हजार चौदा के पहले पांस साल में सिर्फ पच्चीस लाग घरों का ही निर्मान हुआ था गरीबों के लिए घर के निर्मान और घर की चावी देने में पांच गुना से ज़्यादा की ये तेजी देश के गरीबों की तकदीर और हमारे गाओं की तस्वीर बदल रही है इसी तरह सहरों में भी अब अपना घर बनवाना या खरीदना सामान आय के व्यक्ति के लिए अधिक आसान हुआ है काले धन और उंची कीमतों की बज़े से किसी सामान परिवार का अपना घर होने का सपना पूरा होना मुश्किल हो गया था मेरी सरकार ने रेरा कानून लागू करके ये सुनिश्चित किया है कि घरों का निर्मान समय से पूरा हो और समय से आवेदक को सौपा जाए जिससे कि उसकी जीवन भर की कमाई फासे नहीं इस कानून के बाद देश भर में करीब 35,000 रियल एस्टेट प्रोजेक्ट रिजिस्टर किये जा चुके हैं जिन में लागों घरों का निर्मान करके परिवारों को सौपा जाना है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहट सरकार निम्न आयवर के लोगों को साड़े 6 प्रिशत की इंटरस्ट सबसीडी भी दे रही है एक आखलन है कि अगर किसी ने 20 लाग रुपए का होम लोन 20 बरसों के लिए लिया है तो उसे करीब करीब 6 लाग रुपए की साहिता मिल रही है मेरी सरकार हर व्यक्ति के जीवन में रोशनी लाने का काम कर रही है बरस 2014 में 18,000 से अधिक गाउं ऐसे थे जहां बिजली नहीं पहुँची थी आज देश के हर गाउं तक बिजली पहुँच गई है प्रदान मंत्री सवभाग योजना के तहट अब तक 2 करोड 47 लाग गरों में बिजली का कनेक्शन दिया जा चुका है अब भारत तेजी से उस इस्तिती की तरह बढ़ रहा है जहां उसके प्रतेग घर में बिजली होगी और कोई भी परिवार अंधेरे में जीने के लिए मजबूर नहीं होगा मेरी सरकार हर वर्ग की आगांचाओं और सपनों को पूरा करने के लिए गंभीरता से कार कर रही है आय करका बोज घटा कर और महेंगाई पर नियंतरन करके सरकार ने मध्यमबर को बचत के नए अवसर दिये है सरकार का प्रियास है कि कड़प परिस्त्रम करने वाले हमारे मध्यमबर की पूंजी बढ़े और निवेश के नए विकल्पों से उनकी आय और भी बढ़े माननी सदसगन जब देश को अटल बिहरी बाजबे की रूप में एक दूरदर्सी सर्व समावेशी संबेदन सील गरीब का दुख समझने वाले प्रधान मंत्री मिले थे तो अनेक नए बिभाब मंत्राले और कारक्रम सुरू किये गए थे उत्तरपूर्व के राजियों के लिए अलग मंत्राले हो या आदिवासी कल्यान मंत्राले सर्वेशिक्षा अवियान हो या स्वरनेम चतुर भुच के जरिये देश को सडकों द्वारा जोडने का अवियान ये सब अटल जी की ही देन थे अटल जी ने देश में ब्याप्त असुंतलन को दूर करने का महायग सुरू किया था अटल जी द्वारा किये गए ये कार और मंत्राले 21 सदी के सुरू आती बरसों में भारत में सामाजिक असुंतलन समाप्त करने के लिए बहुत महात पूर्शिद हो रहे थे लेकिन दुर्भाग बस बाद में इन कारियों को वैसी गती और निरंतरता नहीं मिली जैसी मिलनी चाहिए थी हम सभी जानते हैं कि हमारे दिव्यांग भाई बहनों को अगर उनके सारीरिक संघर्स कम करने में साहता मिल जाए तो वे अपने दम खम पर नई उचाईयों को प्राप्त कर सकते हैं इसी सोच के तहट अटल जी द्वारा इस्थापित सामाजिक न्याय और अधिकारता मंत्राले ने दिव्यांग जनों के लिए साहता सिवरों की परंपरासूर की थी लेकिन बर्स 2014 तक इस्तिती ये रही कि ऐसे सिर्व 56 सिवरों का ही आयोजन हो सका 2014 में सरकार बनने के बाद अटल जी के विजट पर चलते हुए मेरी सरकार ने पूरी संबेदन सीलता के साथ दिव्यांग जनों से जुड़ी समस्याओं के समाधान का प्रयाश सुरू किया बीते साड़े चार बरसों में मेरी सरकार ने अवसतन हर महीने 140 साहिता सिवरों का आयोजन किया है जहां पहुँचकर दिव्यांग जन खुद साहिता उपकरण प्राप्त कर रहे हैं इस दोरान पूरी पारदर्स्ता के साथ करीब 12 लाग दिव्यांग जनों को 700 करोर रुपे के साहिता उपकरण दिये गए दिव्यांग जनों को आने जाने के समय रेलवे स्टेशनों तथा बस अड़ों पर किस तरह की असुविदा होती है इससे हम सभी परचित है मेरी सरकार ने सुगम भारत अभियान चला कर लगबग 1000 सरकारी इमारतों और 650 से ज़्यादा रेलवे स्टेशनों को दिव्यांग जनों के लिए सुगम बनाया दिव्यांग बच्चों को दूसरे राजियों में जाने पर दूसरी तरह की सांकेतिक भासा की बज़े से तकलीप होती थी कई जगे एक ही राज़ में भी अलग-अलग सांकेतिक भासा का प्रियोग किया जा रहा था उनकी इस तकलीब को समचते हुए मेरी कटनाई ने, मेरी सरकार ने पूरे देश में दिभ्यांग जनों के लिए एक ही सांकेदिक भासा पर काम सुरू किया दिल्ली में स्थापित इंडियन साइन लैंग्विज रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर द्वारा दिभ्यांग जनो के लिए तीन हजार शब्दों की डिक्सनरी प्रकासित की जा चुकी है और तीन हजार नए शब्दों की डिक्सनरी पर काम किया जारा है कितना ही नहीं केंद्र सरकार की लगभक 100 वेप साइट haft को भी दिब्यांग जनों की आवश्कता के मुताबिक बदला गया है मेरी सरकार ने दिब्यांग जन अधिकार अधिनियम लागू करके उन्हें सिक्षा, सामाजिक सुरक्षा और नौकरी में समानता का आवस्द भी प्रदान किया है माननी सदसगं बरसों से हमारे देश में मानो रहत रेलवे क्रासिंग पर होने वाले हादसों को लेकर बड़ी चर्चा होती रही संसद में भी ये विसे कई बार उठा है बरस 2014 में हमारे देश में मानो रहत क्रासिंग की संक्या 8300 थी मेरी सरकार ने मानो रहत रेलवे क्रासिंग समाप्त करने का विहान चलाया और अब ऐसी क्रासिंग लगबख समाप्त हो गई है हमारे देश बासियों को प्राया किसी ने किसी प्राकृतिक आपदा से जूचना पड़ता है हर बर्स कुछ जिलों में बार आती है कुछ जिलों में सूखा पड़ता है प्राकरतिक आपदाओं के प्रबंधन पर भी सरकार पूरा बल दे रही है और हम अपने रहत के कार पूरी छमता से कर सकें इसके लिए पहले के मुकाबले दोगनी से ज़्यादा रासी मोहिया कराई चाहे दक्षण भारत के राजियों में समुद्री दूफान की आपदा हो या फिर पूर्वी भारत में बार का संकट मेरी सरकार ने रहत और पूर्ण निर्मान के कारज़ों में पूरी ततपरता और संबेदन सीलता का परचे दिया समाज में ब्याप्त हर प्रकार के अभाव और अन्याय को समाप्त करने की संबेदन सील सोच के साथ मेरी सरकार ने सामाजिक और आर्थिक न्याय के लिए कानून बिवस्ता में समुचित परिवर्तन का प्रियास किया नागरिक्ता संसोधन बिदेख के द्वारा उन पीड़तों को भारत की नागरिक्ता प्राप्त होने का मारगासान होगा जो प्रतारना के कारण पलाएन करके भारत आने पर मजबूर हुए हैं इसमें उनका कोई दोस्त नहीं है बल्को परस्तितियों का सिकार हुए है किसी नाबालिक के साथ बलादकार करने की जगन अपराद की सजा के लिए सरकार ने अपरादी को फांसी की सजा देने का प्रावधान किया है कई राज्यों में तेजी से सुनवाई के बाद दोस्यों को फांसी की सजा मिलने से ऐसी विकृत सोच रखने वाले लोगों में कड़ासंदेश किया हमारी मुसलिम बेटियों को डर और भैकी जिन्दगी से मुक्ती दिलाने तथा उन्ने अन्न बेटियों के समान जीवन जीने के अधिकार देने है तो मेरी सरकार तीन तलाग से जोड़े कानून को संससे पारित करवाने का लगातार प्रियास कर रही है इसी तरह अन्य पिष्णा वर्ग आयोग को संबाइधानिक दर्जा दिया जाना सामाजिक नियाय के लिए मेरी सरकार की प्रतिबद्धता को दर्साता है बीते सीत कालिन सत्र में संसद्वारा संबिधान का एक सो तीनवा संसोधन पारित करके गरीबों को आरक्षण का लाब पहुचाने का अइधियासिक फैसला लिया गया यह पहल देश के उन गरीव युवक युवतियों के साथ नियाय करने का प्रियास है जो गरीवी के अभिसाप के कारण वंचित मैसूस कर रहे थे इस नई बिवस्ता का वर्तमान आरक्षण पर असर ना पड़े इसके लिए सैक्चक संस्थानों में सीटों की संख्या भी उसी अनपात में बढ़ाई जा रही है माननी सदस्गन हमारे युवा ही हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत है भारत दुनिया का सबसे युवा देश और 21 सदी के युवा भारत की उमीद है तता उसके सपने मेरी सरकार की नेतियों निर्णायों को प्रेरित करते रहे अपने पेरों पर खड़ा होने की ललक रखने वाले युवाओं को ध्यान में रखते हुए कौशल विकास अभिहान सुरू किया गया इस अभिहान के तैट पिछले चार बरसों में प्रति बरस हौस्तन एक करोड युवाओं को कौशल विकास का प्रिशन्ड दिया गया यवाओं के कौशल को बढ़ाने में आहम भूम का निभाएंगे नौ जवानों को अपने ब्यवशाय के लिए आसानी से रिण प्राप्त हो इसके लिए प्रधान मंत्री मुद्रा योजना के तहट बिना किसी गारंटी के 7 लाख करोड रुपए से ज़्यादा के रिण दिये इसका लाब रिण प्राप्त करने वाले 15 करोड से ज़्यादा लोगों ने उठाया है इस योजना के तहट 4 करोड 26 लाख से ज़्यादा लोगों ने पहली बार रिण लेकर अपना ब्युशाय प्रावंद किया है मेरी सरकार ने स्टार्ट अप इंडिया तथा स्टेंड अप इंडिया के माध्यम से नौजवानों को स्वावलंबी बनाने की दिसा में आर्थिक सहायता प्रदान की है जिसके फल सुरूप आज भारत का नाम स्टार्ट अप की दुनिया में अग्रिम पंक्ती के देशों में लिया जा रहा है प्रदान मंत्री रोजगार प्रोथसाहन योजना के द्वारा सरकार ने नौकरियों को इंसेंटिप के साथ जोड़ा है इस योजना के तहट किसी नौजवान को नई नौकरी मिलने पर जो EPS और EPF का बारा प्रित्सत प्रोयर की तरफ से दिया जाना होता है वो पहले तीन बरस तक सरकार द्वारा दिया जा रहा है इस योजना का लाब देश के एक करोड से ज़्यादा युवान को मिल चुका है माननी सदस्गन हर माता पिता का सपना होता है कि उनके बेटी बेटे अच्छी तरह पलिक कर जीवन में आगे बढ़े कुछ इस तरह प्रोफेशनल एजुकेशन के अवसरों को बढ़ाने के लिए सरकार नए सिक्षन संस्तानों की स्थापना कर रही है और साथ आई आई टी, साथ आई आई एम, चौदा ट्रिपल आई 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 टी, एक एन आई टी और चार एन आई टी की स्थापना की जा रही है देश में अनुसंदान को पोटसाहन देने के लिए सकार दारा दी जा रही स्कॉलर्शिप और फेलोशिप की रासी में 25 प्रितसत से अधिक की ब्रद्धी का निरने लिया गया है इसके अलावा 103 केंद्री विद्याले, हर आदिवासी बाहुल तालूके में एक लब माडल आवाशी विद्याले और 62 नए नवोदे विद्याले बनाने की दिसा में कदम उठाकर सिक्षा ब्यवस्ता को और अधिक मजबूत आधार देने का काम किया जा रहा है सिक्षा के इस्तर को सुधारने के लिए सरकार द्वारा कई दिसाओं में अनेक प्रियास किये जा रहा है राष्ट के भविश्त को मजबूत बनाने के लिए बहुत आवस्चिक है कि जो बच्चे अभी विद्यालेओं में हैं उन्हें अपने विचारों की उड़ान को सच्चाई में बदलने का पूरा अवसर मिले आइडियाज से इन्नोवेशन की इसी सोच के साथ सरकार पांच जार से अधिक अटल टिंकरिंग लैप्स की स्थापना के लिए तत्पर है बदलते समय और बदलती टेकनोलाजी के साथ रोजगार और बेवसाय के तरीके बदल रहे हैं हमारे देश का युवा इसके लिए तयार हो सके इस दिसा में मेरी सरकार द्वारा निरंतर प्रियास किया जा रहा है युवा केंदरित खेलो इंडिया अवियान के तहट मेरी सरकार देश के कोने कोने से प्रतिभावान खिलाणियों के पहचान कर उन्हें आगे बढ़ने का प्रियास कर रही है सबसे महतपूर यह है कि इसके चेयन में पारदरिसिता है जिससे खिलारियों का मनोबल बढ़ा है इसका परणाम हमें राश्ट्री और अंतर राश्ट्री इस्तर पर मिल रहे पदकों के रूप में दिखाई देता है माननी सदसगर आज भारत की बेटियां हर छेतर में प्रभावसाली योगदान दे रही हैं और देश का नाम रोशन कर रही है आजादी के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी सरकार की नीतियों और योजनाओं से महिलाओं को उद्यमिता के इतने नए अवसर मिले हैं उनका व्यापक इस्तर पर आर्थिक समावेश और सशक्ति करन हुआ है प्रधान मंत्री मुद्रा योजना का सबसे अधिक लाब महिलाओं को ही मिला है अब तक देश बर में दिये गए 15 करोड मुद्रा लोन में से 73 प्रिश्चत लोन महिला उद्यमियों ने प्राप्ट को रही है दीन द्याल अत्योदय योजना के तहित लगबक 6 करोड महिलाएं स्वयम साहता समुहू से जुड़ी है ऐसी महिला स्वयम साहता समुहू को मेरी सरकार द्वारा 75,000 करोड रुपए से अधिक का रिंड उपलब्द कराया गया यह रासी वर्ष 2014 के पहले के चार बरसों में दिये गए रिंड से ठाई गुना ज्यादा है देश के छोटे और मजहूले उद्योगों में महिला उद्यमियों की भागीदारी सुनिश्चित हो इसके लिए अब बड़ी सरकारी कमपणियों के लिए यह अनवाज किया गया है कि वे कम से कम तीन प्रतिसत खरीदारी महिला उद्यमियों के प्रतिस्थानों से ही करें मेरी सरकार अलग-अलग छेतरों में महिला होने की बज़े से उनके साथ होने वाली गैर बराबरी को दूर करने का प्रियास कर रही है पिछले वर्स ही ये फैसला लिया गया था कि सशस्त्र सेना में शॉर्ट स्रविस कमीशन के माध्यम से न्यूक्त महिला अधिकारियों को पुरुस समकक्ष अधिकारियों की तरह ही एक पारदर्सी चैन प्रिया के माध्यम से इस्थाई कमीशन दिया जाएगा आजादी के इतने वर्ष बाद भी महिलाएं अंडरग्राउन माइनिंग के छेतर में नौकरियों के अधिकार से बंचित थी मेरी सरकार ने निरने लिया है कि इस छेतर में भी महिलाओं को नौकरी के समान अवसर दिये जाएंगे इसके साथ ही कामकाजी महिलाओं को अपने नवजात सिश्वों के अच्छी तरह लालन पालन का परियाब्द समय मिल सके इसके लिए मेटरनेटी लीप को 12 सपता से बढ़ा कर 26 सपता कर दिया है चाहे चिलचलाती धूप हो, मूसलाधार बारिस हो, बर्फबारी हो या कोई और चुनौती हो हमारे देश के महनती किसानों ने दिन रात एक करके खाद्यानों का रिकार्ड उत्पादन किया है डेरी उत्पादों और मचली पालन तथा अन्छेत्रों में इजाफा किया है आप में से बहुत से सदश्यों ने गाउं के जीवन और किसानों के संघर्स को बहुत करीब से देखा है हमारे किसान भाई, हमारी अर्थ बवस्ता का आधार तो हैं ही, वे हमारे देश की परंपराओं के भी संरक्षक है मैं पूरे सदन की ओर से भारत के अन्नदाता किसानों का अभिनंदन करता हूँ मेरी सरकार देश के किसानों की आय को दुगना करने के लिए दिन रात प्रतिसील है किसानों की हर जरूरत को समचते हुए उनकी समस्याओं के इस्थाई समाधान के लिए सरकार प्रयासरत है कृशी उपकरान और बीज खरीदने से लेकर बाजार में कृशी उत्पात पहुँचाने और बेचने तक की पूरी प्रकिया में किसानों को अधिक सुविधा और साहता मिले ये सरकार की प्रात्मिक्ता है खेती पर होने वाला खर्च कम करने, किसानों को फसल की उचित, कीमत दिलाने, नए बाजार मोहिया कराने तथा करसी छेतर में आए के नए साधन जोडने के लिए नई सोच के साथ काम किया जा रहा है मेरी सरकार ने 22 फसलों के नियुनतम समर्थनमूल यानि MSP को फसल की लागत का डेड़ गुना से अधिक करने का अधियासिक फैसला लिया है इसके साथ ही किसानों को अच्छी गुरवत्ता के वीजों की उपलब्दता सुनिश्चित की गई है विज्ञानिक तरीकों से खेती में मदद मिले इसके लिए देश बर में करसी विज्ञान केंद्रों की संख्या बढ़ाई जा रही है मिट्टी की सेहत के बारे में किसानों को जानकारी देने के लिए 17 करोड़ से ज़्यादा शायल हेल्थ कार्ड माटे गए है खाद की उपलब्दता सुनिश्चित करने तथा यूरिया के दुर्प्यों को रोगने के लिए यूरिया की 100% नीम कोटिंग भी की गई है सिचाई के लिए पानी की बवस्ता बेहतर बनाने के लिए मेरी सरकार पहले की 99 अधूरी परियोजनाओं को पूरा कर रही है इनमें से 71 परियोजनाएं अगले कुछ महीनों में पूरी होने जा रही है जल की प्रतेग बूंद का समचित उप्योग को इसके लिए सरकार माइक्रो एरिकेशन को बढ़ावा दे रही है फशल खराब होने की इस्तिती में किसानों पर आने वाले संकट में साथा के लिए प्रधान मंत्री फशल विमा योजना के थैट कम प्रीमियम पर फशलों का विमा किया जा रहा है किसानों को फशल बेचने में आसानी हो इसके लिए देश की पंद्रव सो से ज़्यादा क्रिसी मंडियों को आन लाइन जोडने का अभियान चलाया गया फशलें बाजार तक पहुँचने में खराब ना हूँ उनका सही भंडारन हो सके इसके लिए देश भर में जगे जगे नए ओल्ड स्टोरेज बनाने का काम तेजी से चला है फशल के बाद खेतों से निकलने वाले अवसेश से भी किसानों की कमाई हो सके इसके लिए वेस्ट टू बेल्ट अभियान चलाया जा रहा है मेरी सरकार ब्लू रेवलूशन इसकीम के द्वारा मचवारों को गहरे समुद्र में जाकर मचली पकड़ने का प्रसिक्षन देने के साथ आधनिक फिशिंग ट्रॉलर्स उपलब्द करा रही है ये सारे ब्यापक कार सत्तर बर से चली आ रही हमारी करसी ववस्ता में इस्थाई बदलाव लाएंगे और हमारे अनदाता किसानों को सशक्त करके उन्हें मुश्किलों से उबार पाएंगे तथा उनके सामर्द के साथ न्याय कर पाएंगे माननी सदसगन मेरी सरकार डिजिटल इंडिया अभियान से जुड़ी योजनाओं को गती देकर यह भी सुनिश्चित करने का प्रियास कर रही है कि ग्रामीर इलाकों में रहने वाले लोगों को भी इगवर्नेंस का पूरा लाब मिले बर्स 2014 में देश में मात्र 59 ग्राम पंचायतों तक डिजिटल कनेक्टिविटी पहुँच भाई थी आज 1,16,000 ग्राम पंचायतों को आप्टिकल फाइवर से जूर दिया गया तथा लगबग 40,000 ग्राम पंचायतों में वाई-फाइ हाट स्पार्ट लगा दिये गया ग्रामेर भाई बहनों तक सुविधाएं आसानी से पहुँचें इसके लिए कामन सर्विस सेंटर्स की इस्थाबना बहुत तेजी से की गई है इन केंद्रों में बैंकिंग से लेकर बीमा और पेंचन से लेकर स्कालर्सिप की तमाम सुविधाएं गाओं के लोगों को आनलाइन उपलब्द कराई जा रही है बर्स 2014 में देश में सिर्फ 84,000 कामन सर्विस सेंटर थे आज उनकी संख्या बढ़कर 3,000,000 से अधिक हो गई है इसमें से भी 2,000,000,000 सर्विस सेंटर के वल ग्राम पंचायतों में स्थापित किये गए है Information Technology के इस यूग में डेटा का आसानी से और कम दरों पर उपलब्द होना हमारे देश वासियों के लिए बहुत बड़ी सुविदा है और विकास का जरियावी है बरस 2014 में जहां एक जी बी डेटा की कीमत लगबख 2500 रुपए थी अब वह घटकर 10-12 रुपए हो गई है इसी तरह मॉबाइल पर बात करने में पहले जितना खर्श होता था वो भी अब आदे से कम हो गया है पहले सामान उद्यमियों के लिए सरकारी विभागों को अपना सामान बेचना पराया नामुम्किन होता था अब सरकारी खरीद के लिए GEM यानि Government E-Market Place नामा के एक आनलाइन प्लेट फार्म विक्सित किया गया है जिम की बज़े से जहां एक और सरकारी खरीद में पारदस्ता आई है वहीं दूसरी और देश बर के छोटे बड़े सहरों और गाओं के ब्यापारी अपना उत्पाद बिना किसी मुश्किल के सरकारी विभागों को बेच सकते है प्रक्रियाओं को सरल बनाने की कड़ी में सरकारी ने हाली में सिर्फ 59 मिनिट में एक करोर रुपए तक के रिण की सुकृति देने वाली योजना भी सुरू की है माननी सरस्गर मान संत तिरु पल्लूवर ने कहा है कि ये टूलम इटूलम कातलूम कात वगुत तूलूम वल्लद अरश यानि की अच्छी सरकार समचित ढंग से संपत्ती अरजित करती है राजी के धन और सेवाओं को बढ़ाती है उनका ठीक से संरक्षन करती है और लोगों के बीच राजी की शुविदा और संपता को सजक्ता के साथ नियाय पूर्ण तरीके से पहुँचाती है बैंकों के राश्ची करण के 45 साल बाद भी हमारे देश में गरीबों के लिए बैंकिंग सुविदाओं की क्या इस्तिती थी इससे हम सब भली भाती परजित है मेरी सरकार की जन धन योजना इस बात का एक उत्तम उदारण ही कि कैसे एक बड़े आर्थिक परिवर्तन का आधार तयार किया जाता है यह योजना सिर्फ लोगों के बैंक खाते खोलने मातर की नहीं है इसके उद्देश बहुत ब्यापक है यह योजना देश के गरीब का आर्थिक समावेश कर रही है और उसका आत्म विश्वास बढ़ा रही है जन धन योजना की बज़े से आज देश में 34 करोण लोगों के बैंक खाते खुले है और देश का लगबग हर परिवार बैंकिंग ववस्ता से जुड़ गया है एक अंतररास्ट्री एजन्सी के अनुसार बर्स 2014 से लेकर 2017 के बीच पूरे विश्व में खोले गए कुल बैंक खातों के 55 प्रिश्वत खाते भारत में ही खुले है आंकरों से आगे बढ़कर इसका जो सकारात्मक पुर्भाव देश की आर्थिक बिवस्ता पर पढ़ रहा है उसे भी जानना आवस्यक है हमारी माताएं बहने बुरे वक्त में काम आने के लिए हमेशा कुछ पैसे बचा कर रखती थी लेकिन अकसर ये पैसे रोज मर्रा की जरूरतों पर खर्च हो जाते थे आज जन धन खातों में जमा अठासी हजार करोण रुपए इस बात के गवाह हैं कि कैसे इन खातों ने बचत करने का तरीका बदल दिया है जन धन योजना की बज़े से ही आज मनरेगा का पैसा अलग अलग बीमा योजनाओं की रासी स्कालर्शिप पेंशन ज्यादातर सरकारी लाग डीबी टी के जरिये सीधे गरीबों के बैंक खातों में जाने लगा है गरीब और सरकार के बीच बिचोलियों की भूमका जन धन खातों ने समाप्त कर दिया आज अगर देश में 60 करोड से जादा रुपे डेबिट कार्ड है और भीम एप के द्वारा कम लागत पर डिजिटल लेन देन सुलब हो रहा है तो उसके पीछे जन धन योजना की बहुत बड़ी भूमका है इसी कड़ी में अब तक डागघरों में स्थापित इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के माध्यम से सरकार बैंकिंग सेवाओं को लोगों के और निकट पहुँचा रही है भारत में हो रहे इस आर्थिक समावेश की चर्चा पूरे विश्व में हो रही है मानेनी सदस्गन समाज कल्यान के अनेक चर्चा प्रभाव देखने को नहीं मिलता था नागरिकों के सुख दुख उनकी परेशानियों के प्रती मेरी सरकार की सजकता सक्वेता और सही नियत ने बड़े बदलाओं को संभो कर दिखाया बरस 2014 में मेरी सरकार को जनता ने पूर बहुमत देने के साथ ही यह आदेश भी दिया था कि काले धन और ब्रस्टाचार पर कड़ी से कड़ी कार रवाई हूँ बीते साड़े चार बरसों में मेरी सरकार ने ब्रस्टाचार के खिलाब मजबूत लड़ाई लड़ी है जन्मन को समझने वाली मेरी सरकार ने पहले दिन से ही काले धन और ब्रस्टाचार के खिलाब मुहिम छेड़ी और केबनिट की पहली ही बैठक में काले धन के खिलाब SIT यानी विसेज जाँच दल के गठन का नड़े लिए इसके बाद सरकार ने काले धन के खिलाब नया और कठूर कानून बनाया विदेश में गैर कानूनी तरीके से जुटाई गए संपत्ती के खिलाब भी मेरी सरकार ने अध्यान चलाया tax heaven समझे जाने वाले अनेक देशों के साथ नए सिरे से समझोते किये गए और कई देशों के साथ पुराने समझोतों की कम्यों को दूर करते हुए नए बदलाव लाए गए भारत से विदेश जा रहे काले धन को रोकने के साथ ही मेरी सरकार ने देश के भीतर भी काले धन के खिलाब एक बड़ा अभियान चलाया देश का हर वो सेक्टर जहां काले धन का प्रवाह था उसके लिए नए कानून बनाये गए उन्हें टैक्स के दाइरे में लाया गया इन कारवाईयों के बीच सरकार ने लोगों को अपनी अघोसित आय और अघोसित धन को स्विक्षा से घोसित करने का आवसर भी दिया काले धन और भस्टाचार के खिलाब सरकार द्वारा चलाये जराये अवियान में नोटबंदी का फैसला एक महत्पूर कदम था इस फैसले ने काले धन की समानांतर अर्थ विवस्ता पर प्रिहार किया और वह धन जो विवस्ता से बाहर था उसे देश की अर्थ विवस्ता से जोड़ा गया सरकार के इस कदम ने देश को अस्थिर करने वाली ताकतों और काले धन के प्रवाह में मदद करने वाली ब्यवस्थाओं की कमर तोड़ दी काले धन के प्रवाह के लिए जिम्मेदार 3,38,000 संदिक्द शेल कंपनियों का रेजिस्टेशन सरकार द्वारा खत्म किया जा चुका है इन कमपनियों के निदेशकों को दुबारा चुने जाने पर भी पावंदी लगा दी गई है वहीं बेनामी संपत्ती कानून, प्रिवेंशन अफ मनी लांडरिंग एक्ट और आर्थिक अपराद करके भागने वालों के खिलाव बने कानून के तहट 50,000 करोर रुपए से जादा कि संपत्ती जब्त करने की कारवाई हो रही है ये मेरी सरकार की नीतियों का इप्रभाव है कि आज रियल स्टेट सेक्टर में काले धन के उप्योग में भारी कमी आई है जिसकी बज़े से घरों की कीमते कम होई है और एक साधारन मध्यम बरगी परिवार का अपना घर होने का सपना सच हो रहा है माननी सदस्गर मुझे इस बात की खुशी है कि मेरी सरकार की नीतियों से सरकार पर लोगों का विश्वास बढ़ा है और इंकम टेक्स देने वालों की संख्या में भारी ब्रद्धी हुई है बर्स 2014 से पहले जहां 3.8 करोड लोगों ने अपना रेटर्न फाइल किया था वहीं अब 6.8 करोड से ज़्यादा लोग आएकर रेटर्न फाइल करने के लिए आगे आए आज करदाता को ये विश्वास है कि उसका एक एक पैसा राष्ट निर्मान में इमानदारी के साथ खर्च किया जा रहा है मेरी सरकार मानती है कि ब्रस्टाचार और कालाधन देश के इमानदार करदाता के प्रती बहुत बड़ा अन्या है ब्रस्टाचार सदयु किसी गरीव या मध्यम बर्गी व्यक्ती का अधिकार चीनता है इस स्थिती में सुधार के लिए सरकार ने आधनिक टेक्नोलाजी की इस्तेमाल पर बल दिया है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का विस्तार करने से पिछले साड़े चार वर्स में 6,05,000 करोड रुपए से ज़्यादा की रासी लावार्थियों तक पहुंची है इस बज़े से अब लगबग 1,10,000 करोड रुपए गलत हाथों में जाने से बच रहे हैं सरकार ने लगबग 8,000,000 करोड ऐसे नामों को भी लावार्थियों की सूची से अटाया है जो बास्तों में थे ही नहीं और बहुत से बिचॉलिये फरजी नाम से जनता के धन को लूट रहे थे माननी सदस्गन देश को शशक्त बनाने के लिए आवश्यक है कि हम एक ऐसी अर्थ व्यवस्ता कर निर्मान करें जो देश बास्यों को पारदर्सिता और इमानदारी के साथ आगे बढ़ने में मददगार हो बर्स 2014 से पहले पारदर्स्ता के अभाव में कोईला खादानों का आवंटन चर्चा में रहा करता था मेरी सरकार ने उन्हीं कोईला खादानों की पारदर्सि व्यवस्ता विक्सित करके नीलामी की है और राश्ट्री संपत्ती की रक्षा की है इन्सॉल्वेंसी और बैंकरप्सी कोर्ट के नए कानून की बज़े से अब तक बैंकों और देनदारों के तीन लाग करोन रुपए का प्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष निप्टारा हुआ है डिफाल्ट करने की नियत से बड़े बड़े कर्ज लेकर उन्हें हरब जाने की प्रवर्थी पर अंकुस लगा है सरदार पटेल ने देश के भगोलिक और राजनेतिक एकी करण का चुनोती पूर्ण लक्ष अपनी अशाधारन चमताओं के बल पर प्राप्त किया था लेकिन पूरे देश के ब्यापक आर्थिक एकी करण का काम अधूरा रह गया था हमारे ब्यापारी और उद्यमी हमेशा परेशान रहते थे कि वो अपना सामान कहां से खरीदें और कहां बेचें किस तरह से अलग-अलग राज्यों की अलग-अलग कर प्रणालियों का पालन करें अब GST जैसा ब्यापक कर सुधारना होने से वन नेशन, वन टैक्स, वन मार्केट की अवधारना साकार रहा है GST से देश में एक इमानदार और पारदर्सी ब्यापारिक विवस्ता कर निर्माण हो रहा है जिसका काफी बड़ा लाग देश के युवाओं को मिल रहा है इस विवस्ता से ब्यापारियों के लिए पूरे देश में कहीं पर भी व्यापार करना आसान हुआ है और उनकी कटनाईया कम हुए हैं मैं देशवासियों को इस बात के लिए बधाई दिता हूं कि सुरू आती दिक्कतों के बाबजूद देश के बहतर भविस्य के लिए उन्होंने बहुत कम समय में एक नई प्रणाली को अपनाया मेरी सरकार ने ब्यापार जिगत से मिल रहे हैं सुझाओं को ध्यान में रखकर GST में सुधार की प्रकिया को निरंतर चारी रखा है मेरी सरकार की प्रात्मिक्ता रही एक हमारे युवास सम्मान के साथ अपना रोजगार सुरू करें और दूसरों को भी रोजगार दें स्वरोजगार को सुविदा जनक बनाने के लिए मेरी सरकार ने ब्यापक सुधार किये हैं जिनकी विश्व इस्तर पर सरहना हो रही है इन सब सुधारों के परणाम सुरूब इस आप डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में भारत जहां 2014 में 142 में इस्तान पर था वहीं अब 65 रैंक उपर आकर 77 में इस्तान पर पहुँच गया है यह एक अशाधारा उपलब्दी है माननी सदसगन पिछले साड़े चार बर्स में देश की अर्थविवस्ता आउस्तन 7.3 प्रिचसत की रफ्तार से बढ़ी है भारत अंतर राष्टी ब्यापार में एक महत्पूर्ण भूमका निभारा है बर्स 2014 में विश्यू के जीडीपी में भारत का योगदान 2.6 प्रिचसत था नवीन्तम रिपोर्ट के अनुसार अब यह बढ़कर 3.3 प्रिचसत हो गया है आज भारत विश्यू की छटवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बन चुका है अब हमारे देश के सामने चौथी और द्योगिक करांती में निर्णायक भूमका निभाने का आउसर आया है मेरी सरकार का यह प्रियास है कि देश के लोग इस आउसर का पूरा लाब उठाए और द्योगिक विकास और रोजगार पैदा करने के छेतर में आज मेक इन इंडिया की पहल के प्रभावी परणाम सामने आ रहे हैं अब भारत मोवाइल फोन बनाने वाला दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बन गया हाल ही में लोको मोटिव डीजल इंजनों को 10,000 हर्स पावर के इलेक्ट्रिक इंजन में परिवर्टित करने का खीरती मान भी भारत ने स्थापित किया मेक इन इंडिया के तहट ही आंधर प्रदेश में एसिया के सबसे बड़े मेट टिक जोन की स्थापना की जा रही है तमिल नाडू और उत्तर प्रदेश में डिफेंस कोरीडोर का निर्मान किया जाला है बहुत जल्द ही देशवासियों को अब तक की सबसे तेजगती की ट्रेन बंदे भारत एक्स्प्रेस की अतियादुनिक सुख़ाएं भी उपलप्र कराई जाए आज मैं अपने देश के वईग्यानकों और इंजीनियरों को भी बढ़ाई देना चाहता हूं जो आधनिक टेक्नोलाजी के इस दौर में भारत की प्रतिस्था पूरे विश्व में नरंतर बढ़ा रहे हैं विसेश कर इस दौर के वईग्यानिक और इंजीनियर सैटलाइट प्रक्षेपन में लगातार नए रिकार्ड बना कर दुनिया में अपनी स्रिष्टता साबित कर रहे हैं मैं अपने वईग्यानिकों और इंजीनियरों को राष्ट की ओर से मिशन गगन यान के लिए शुब कामनाएं देता हूँ मानने इस सदसगन मेरी सरकार द्वारा तेजी से काम पूरा करने और जवाब देही पर जोर देने से लोगों में सरकार पर विश्वास बढ़ा है तथा विकास को नई गती मिली है आज मेरी सरकार परियोजनाओं को समय पर पूरा करने के लिए पहसानी जाती है असम में दसकों से लंबित भारत का सबसे बड़ा बोगी बील रेल रोड ब्रिज हो दिली के पास बेस्टन पेरिफेरल एक्स्प्रेस वे हो या फिर केरल का कोलम बाइपास ऐसी अनेक परियोजनाओं में देरी के कारण देश के आम नागरिकों के साथ अन्याय हो रहा था इन्हें ततपरता के साथ पूरा करके मेरी सरकार ने देश के साधनों सामर्थ और जन्मानस की आकांचाओं के साथ अन्याय किया माननी सदस्गर्ण 21. सदी के अनुरूप इंफ्रास्ट्रक्चर विक्सित करना हर देश बासी की विशेश कर मध्यंबर्ग और इवाओं की आकांचा से जुड़ा हुआ है इस आकांचा के अनुरूप मेरी सरकार नई परियोजनाओं को तेजी से पूरा कर रही है प्रियागराज में रिकार्ड 11 महिने में बना एयरपोर्ट टरन्मल इसका उदारन है पिछले वर्स देश का पहला कंटेनर विशल कोलकता से चल कर रास्ट्रिय जलमार के जरिये वारानसी तक पहुँचा है इस्टर्न पेरिफेरल एक्स्प्रेस वे को भी नवंबर 2015 में सुरू करके पिछले साल देश को समर्पित किया जा चुका है मेरी सरकार मानती है कि पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, उरीशा और पूर्वी उत्तर के राज्यों यानि संपूर्वी भारत में देश का नया ग्रोथ हिंजन बनने की छमता है इसलिए पूर्वी भारत में रेलवे, हाईवे, वाटरवे, एयरवे से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए मेरी सरकार निरंतर बल दे रही है पूर्वी भारत में 19 एयरपोर्ट्स विक्सित किये जा रहे हैं इन में से 5 एयरपोर्ट पूर्वधतर राज्यों में बनाये जा रहे हैं सिख्यम में पाकियोंग एयरपोर्ट और उरिसा के जहार सुग्ड़ा में वीर सुरेंदर साह एयरपोर्ट का निर्मान भी पूरा किया जा चुका है उत्तरप्रदेश के गोरगपुर बिहार के बरावनी और जारखंड के सिंद्री में बरसों से बंद पड़े फर्टिलाइजर प्रांट्स के पुनर निर्मान का कार बहुत तेजी से चल रहा है लगबग 13,000 करोड रुपे की लागत से प्रारंब की गई उर्जा गंगा परियोजना पूर्वी भारत के अनेक सहरों में गैस पाइपलाइन पर आधारे तुद्योगों का विस्तार करेगी सरकार पूर्वी भारत में नए इम्स के साथ साथ नए इंडियन एकरिकल्चर रसर्च इंस्टिटूट की स्थापना भी कर रही है सरकार द्वारा महत्मा गांदी की कर्म भूमी पूर्वी चंपारण मोती हरी में एक केंद्री विश्व विद्याले की स्थापना भी की गई है इसी तरह असम के लिए महत्मूर्ण गैस क्रेकर प्रोजेक्ट और उडिसा में पारादी तेल रिफाइनरी के कार में भी तेजी लाई गई है आसम और अनुनाचल प्रदेश को जोडने वाला धोला सदिया पुल जिसे भूपेन हजारी का सेतु नाम दिया गया है अब देश को समर्पित किया जा चुका है सरकार ने जिन 18,000 गाओं में बिजली पहुचाई है उनमें से लगबख 13,000 गाओं पूर्वी भारत के हैं इनमें से भी 5,000 गाओं पूर्वोत्तर राज्यों के दूर दराज़ वाले इलाकों में इस्थित हैं पूर्वोत्तर छेत्र में जीवन को आसान बनाने के लिए मेरी सरकार परिवहन और परियतन से परिवर्तन के लक्षवर काम कर रही है पूर्वोत्तर की लगबख सभी रेल लाइनों को ब्राट गेज में बदला जा चुका है अब सभी आठ राज्यों की राज़धानियों को रेल से जोडने का प्रियास चल रहा है इसके लिए लगबख पचास जार करूर रोपे की लागश से पंद्रा नई रेल लाइनों पर काम चल रहा है माननी सदसकर देश की सबसे तेज ट्रेन हो या देश का सबसे उंचा पूल देश का सबसे लंबा सीलिंग हो या देश की सबसे लंबी सुरंग दुगनी गत से हाईवे का निर्माण हो या रेल लाइनों को गेज में बदला हो रेलवे स्टेशनों को आधनिक शुरूब देना हो या देश के अनेक सहरों में नई मेट्रो परियोजनाएं देश के छोटे-छोटे सहरों को हवाई यात्रा से जोड़ना हो या नई जलमार का निर्माण हो इन सबी छेत्रों में मेरी सरकार आधनिक इंफरास्ट। का तेजी से विकास कर रही है परियाबरन को ध्यान में रखते हुए मेरी सरकार इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की तरब भी आगे बढ़ रही है हमारे शहरों को आधनिक टेक्नोलोजी पर आधारित विवस्ताएं मिले हमारे शहर अर्थ विवस्ता के ग्रोथ हिंजन बने इसके लिए स्मार्ट सिटी मिशन के तहट सो शहरों में आधनिक सुर्थाएं विक्सित की जा रही है नागरी कुड्यन के छेतर में भी देश को तेज रफ्तार से आगे बढ़ाया जा रहा है पिछले चार वर्स से लगातार इस सेक्टर की विकास दर्थ दो अंकों में रही है इस बर्स बर्स 2017-18 में देश के 12 करोड 30 लाग से ज़्यादा लोगों ने हवाई यात्रा की है इस संख्या में निरंतर ब्रद्दी हो रही है यह बदलाव बढ़ते हुए भारत की एक जलक पेस करता है उरान योजना के अंतरगत लोगों को 12 लाग सीटे कम कीमत पर उपलंद कराएं गई है जिसके कारण आज साधारन परिवार की वक्ति को भी हवाई जाज में उड़ने का अवसर मिल गा है साथ ही सरकार द्वारा बीते साड़े चार वरसों में देश में 300 से ज़्यादा नए पास्पोर्ट केंद्रों की भी स्थापना की गई है उत्तर प्रदेश के मानने योगी आदितनाज जी की सरकार ने आम जनिता की भराई के लिए जितनी तक परता से पर्दिश्धाँ चाहिए